क्या भारत ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब बेईमानी से जीता है? क्या Suryakumar Yadav का वो कैच कैच था ही नहीं बल्कि छक्का था और उसे भारत ने कैच में तब्दील करके ये मैच अपने नाम कर लिया है? देखिए, जैसे ही साउथ अफ्रीका और भारत के बीच का फाइनल मैच होता है, भारत फाइनल पे जीत दर्ज करके वर्ल्ड कप के खिताब पे कब्जा जमा लेती है और वैसे ही भारत के पड़ोसी पाकिस्तान के कुछ नाजायज पिल्ले और साउथ अफ्रीका के कुछ महान प्रशंसक ये कहने लग जाते हैं कि भारत ने बेईमानी से वर्ल्ड कप का खिताब जीता है। उनका तर्क क्या होता है? उनका तर्क यह होता है कि Suryakumar Yadav का जो कैच है, दरअसल वो कैच छक्का था। वो कहते हैं कि ओरिजिनल बाउंड्री लाइन जो व्हाइट एक लाइन दिख रहा होगा ये है, और Suryakumar Yadav का पैर कैच के समय जो है बाउंड्री के बाहर था, इसलिए ये छक्का है। और इसको लेकर एक यूजर है एंगस, ये एक तंज भरा पोस्ट करते हैं और पोस्ट में तस्वीर होती है Suryakumar Yadav की, व्हाइट लाइन इस तस्वीर में दिख रही होती है, Suryakumar Yadav का पैर इस व्हाइट लाइन के उस तरफ दिखाई देता है इस तस्वीर में, और एक इमेज अपलोड किया जाता है जिसमें नियम होता है कि बाउंड्री जो है वो किस तरह से डिफाइन किया जाता है। इसके बाद से कई तरह के जो है लोग इस पे सवाल उठा रहे हैं कि भारत जो है क्या वाकई में वर्ल्ड कप जीती है। कुछ लोग कह रहे हैं कि Suryakumar Yadav का जो है कैच वो सही है ही नहीं, छक्का है। तो ये तमाम चीजों को समझने का प्रयास करेंगे इस वीडियो में, लेकिन पहले नमस्कार, मेरा नाम राकेश है और आप PRAYAS NEWS पे ये वीडियो देख रहे होंगे। देखिए, साउथ अफ्रीका को 30 गेंदों पे 30 रन बनाना था और ऐसे में अंतिम ओवर आता है जिसमें 6 गेंद में साउथ अफ्रीका को 16 रन बनाने थे। एक तरफ जो है हार्दिक पांड्या बॉल थामते हैं, Suryakumar Yadav बाउंड्री पे होते हैं, david miller एक शॉट लगाते हैं और वो शॉट लगभग में छक्का होने जा रहा था, लेकिन तभी Suryakumar Yadav एक कैच लपकते हैं, अनबैलेंस हो जाते हैं, फिर गेंद को ऊपर की ओर फेंकते हैं, बाउंड्री के अंदर जाते हैं, उसके बाद फिर से बाउंड्री के बाहर आके उस गेंद को फिर से लपक लेते हैं और इसी कैच के साथ साथ मैच भारत के नाम हो जाता है। उसी वक्त से जो है माहौल चेंज हो जाता है और फिर साउथ अफ्रीका की टीम ये 16 रन नहीं बना पाती है। ये जो कैच है आजकल बेहद साधारण हो गया है, लेकिन इस तरह के बड़े मैच में अपने आप को बैलेंस करके, अपने आप को ठीक तरीके से प्रिपेयर करके ये कैच जिस तरीके से Suryakumar Yadav ने लिया है, सुनहरे अक्षरों में वर्ल्ड कप के इतिहास में सुनहरे अक्षरों में इस कैच को दर्ज किया जाएगा। लेकिन देखिए, इस कैच के बाद से ही तमाम आरोप जो है वो भी लगने लग गए। अब पड़ोसी पाकिस्तान के कुछ नाजायज जो पिल्ले हैं उनको तो पेट में दर्द होगा कि भारत कैसे जीत गया, तो उन लोगों के द्वारा भी ट्रोल किया जा रहा है, कहा जा रहा है। साथ में ये साउथ अफ्रीका के शायद हैं, ये जर्नलिस्ट हैं या पता नहीं क्या है, ये लिखते हैं एक तंज के रूप में एक पोस्ट करते हैं, tough result, BCCI host a great world cup through. तो कहीं ना कहीं एक तस्वीर इसके साथ ये डालते हैं जिसमें ये व्हाइट लाइन दिख रहा है और Suryakumar Yadav का पैर इस व्हाइट लाइन के इस तरफ दिखाई दे रहा है, और इसके साथ साथ पोस्ट में एक जो है नियम वाला इमेज होता है जिसमें ये लिखा हुआ है कि व्हाइट लाइन जो है वही बाउंड्री होता है, उसके अलावा और कोई भी ऑब्जेक्ट जो है वो बाउंड्री नहीं होता है। हमने भी जब देखा ये व्हाइट लाइन दिखा, अगर शायद आपको क्लियर नहीं दिख रहा है तो मैं फिर से इसे ड्रॉ कर देता हूं। तो ये एक व्हाइट लाइन नुमा जो है कुछ दिख रहा है तस्वीर में, और इसके बारे में जब जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश जो हमने की तब मुझे एक स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा फर्स्ट ओवर में ही क्लासन ने बाउंड्री रोकने के दौरान जो है ये जो बाउंड्री होता है, बाउंड्री के लिए जो एक जो फॉर्म नुमा ये कुछ रखा हुआ होता है उसे पीछे ढकेल देते हैं। इसके बाद जो है ना ही इसे मैच के जो वहां के लोग थे उन्होंने ठीक किया, ना ही दोनों टीम में से किसी खिलाड़ी की नजर इस पे पड़ी। तो ये तो एक महज इत्तेफाक है, इसको कहीं से ये नहीं कहा जा सकता कि जानबूझ के इस तरह का किया गया है। किसी को भी नहीं पता था कि अंतिम ओवर में 16 रन जब बनाना रहेगा तो मिलर के द्वारा यहीं पे शॉट मारा जाएगा और यहीं पे आके Suryakumar Yadav के द्वारा कैच ले लिया जाएगा। तो ये महज एक इत्तेफाक रहा और लोग जो है इसको गलत वे में लोगों के बीच में रखना चाह रहे हैं। तो कहीं ना कहीं देखिए, हारने के बाद आप साउथ अफ्रीका की टीम 30 गेंद में 30 रन तो बना नहीं पाई, 30 रन नहीं बन पाए, एक ओवर में छह, छह गेंद में 16 रन बनाना था, वहां पे फेल हो गए। तो हारने के बाद इस तरह का जो है एक मानसिकता बन जाती है लोगों की और कहीं ना कहीं सवाल उठने जो है लग जाता है। साथ में अगर भारत के पड़ोसी पाकिस्तान की बात की जाए तो वहां के लोगों का तो क्या ही कहना, वहां के एक जो है मीडिया जर्नलिस्ट कोई होंगे, वो एक जो है उनका एक क्लिप वायरल हो रहा है कि कैसे वो मैच के बाद इस कैच की चर्चा कर रहे हैं। लेकिन इन तमाम चीजों के बाद तो निष्कर्ष ये निकलता है कि ये कुछ महान लोग जो जिनके पास शायद दिमाग के जगह कुछ और भरा हुआ है, वही इस तरह का कुछ बकवास जो है सोशल मीडिया पर पोस्ट कर रहे हैं। साथ में पाकिस्तान के कुछ नाजायज पिल्ले जिन्हें भारत का जीत जो है वो हजम नहीं हो रहा है, वो इन चीजों को और बढ़ावा दे रहे हैं। ये सब महज एक बकवास है। Suryakumar Yadav का एक शानदार कैच ही है और सभी बुद्धिजीवी जो खेल से जुड़े हुए हैं वो ये बात कह रहे हैं कि Suryakumar Yadav का कैच जो है वो लाजवाब था और भारत ने अपने टैलेंट के दम पे जीता है और भारत हमेशा से अपने गलतियों से सीखता है। वैसे ही साउथ अफ्रीका की टीम को अभी चाहिए कि अपने गलतियों से सीखे, इस चीज को एक्सेप्ट करे और अपने गलतियों को सुधार के भविष्य में अपने आप को इस तरह से मजबूत करके खड़ा करे कि वर्ल्ड कप का खिताब उन तक पहुंचे। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं ये महान, वैसे महान लोगों के लिए जो इस वक्त सोशल मीडिया पर इस तरह का बकवास चीज जो है वो शेयर कर रहे हैं, उनके लिए दो शब्द लिखिएगा और भारत के जीत पे दो शब्द जरूर लिखिएगा। बहुत धन्यवाद वीडियो को यहां तक देखने के लिए। जय हिंद।